Hello everyone, welcome back to AD Technovation. I am Amit and आज के इस वीडियो में हम लोग एक्चुअली रिव्यू करने जा रहे हैं इस वेबसाइट को जिसका नाम है problogger.com. Problogger.com के बारे में आप लोगों ने बहुत सारे सवाल किए, काफ़ी टाइम से इसके क्वेश्चंस आ रहे थे। सो आज हम इस वेबसाइट को रिव्यू करेंगे और इसके बारे में एक ऑनेस्ट ओपिनियन आप लोगों को यहाँ पर जानने मिलेगी, किस तरह से इस वेबसाइट का यूज़ आप कर सकते हो ऑनलाइन अर्निंग करने के लिए, क्या प्रोसीजर रहेगा इस वेबसाइट पर, क्या ध्यान रखना है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। I am going to tell you each and everything about this website problogger.com and you will get a honest review about this. So let's start this review. So first of all, problogger.com क्यों इसके बारे में आप लोग ज़्यादा पूछ रहे हैं, uh, इसका पीछे कारण है because uh, ये जो वेबसाइट है एक्चुअली बेसिकली uh, ये जो इनके फाउंडर हैं uh, जिनका नाम है darren rowse, ओके, ये काफ़ी फेमस प्रो ब्लॉगर हैं और बिकॉज uh, लोगों का काफ़ी uh, इस इनके बारे में ट्रस्ट है और रेनाउंड प्रो ब्लॉगर हैं ये, तो इनकी ही वेबसाइट है ये बेसिकली, सबसे इम्पोर्टेंट ये बात है और इसलिए लोग इस वेबसाइट पर जो काम है उसको करने के लिए ज़्यादा ट्राई कर रहे हैं और इसीलिए ज़्यादा सवाल आते हैं। तो darren rowse, इन्होंने जो वेबसाइट बनाई है ये प्रो ब्लॉगर, ये इसके ऑनर आपको दिखाई दे रहे हैं फ्रंट में, और इन इनकी इस वेबसाइट पर एक्चुअली में इन्हीं के बारे में और इनका जो काम है या इनका जो ब्लॉग है, हर चीज़ इन्हीं के बारे में आपको देखने मिलेगी बेसिकली। तो इन्होंने इसके साथ में एक ख़ास चीज़ ऐड की है जिसकी वजह से आप यहाँ पर कुछ जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो, जिन पर काम करके अगर वो काम आपको मिल जाता है तो आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो इनकी वेबसाइट पर अवेलेबल जॉब्स के ज़रिए। ओके, तो ये बहुत ही सिंपल भाषा में मैंने समझाया है, कुछ लोग ज़्यादा समझदार हों और पहले से जानते हों तो प्लीज़ थोड़ा सा वेट कर लेना, दूसरे लोगों के लिए हेल्प हो जाएगी, है ना। सो राइट, सो ये बात समझ में आ गई कि प्रो ये क्यों इस पर आप लोग ज़्यादा ज़्यादा इसको वेबसाइट को विजिट कर रहे हो या इसके बारे में क्यों सवाल कर रहे हैं ज़्यादातर लोग, because Darren rowse के बारे में काफ़ी लोग इनको देखते हैं, सुनते हैं और पढ़ते हैं। ओके, तो इनकी जो, अगर आपको इनके बारे में जानना है तो इनका ये अबाउट अस पेज है और इसमें जाकर आप इनके बारे में चेक कीजिएगा। वैसे मुझे पता है कि जो लोग पैसे अर्निंग करने के बारे में इस वीडियो को देख रहे हैं उनको कम ही इंटरेस्ट होगा, जो लोग पैसे को दिमाग में लेकर आए होंगे। तो मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो सीरियस हैं और ब्लॉगिंग में एक्चुअली करना चाहते हैं कुछ, या फिर इस तरह के काम को करके आप आगे बढ़ना चाहते हो, तो आप लोगों के लिए इस तरह के लोग इंस्पिरेशन हो सकते हैं। तो अगर आप लोगों को इंटरेस्ट हो तो इस पेज पर इनके बारे में इंफॉर्मेशन है, आप इनके बारे में सर्च कर सकते हो, पढ़ सकते हो कैसे इन्होंने आगे बढ़ा है। ओके, तो this will be a motivation for you. तो बात इनके बारे में नहीं है, आप लोग मेन जो काम है यहाँ पर उसके बारे में बात करते हैं, जॉब्स के बारे में। तो इन, इन्हीं के इस वेबसाइट पर एक सेक्शन है जॉब्स का, अब इसी को डायरेक्टली हम देख लेते हैं। तो ये आपके मतलब का है, बहुत से लोगों को इसी से मतलब होगा। तो लेट्स फाइंड आउट कि क्या है यहाँ पर। तो जॉब्स जो हैं वो एक्चुअली यहाँ पर आपको फोकस जॉब हैं और सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर राइटिंग जॉब्स अवेलेबल हैं। तो राइटिंग जॉब्स का नाम सुनकर काफ़ी लोग डिसअपॉइंट मत होइएगा कि ये हमारे लिए नहीं है। आप लोग थोड़ा समझिए और इस दिशा में भी आगे बढ़ सकते हो, इस डायरेक्शन में भी। राइटिंग जॉब्स का मतलब है writing jobs, it's very simple, इसमें कुछ समझाने का नहीं है। आपको यहाँ पर इस वेबसाइट पर, चूँकि ये खुद एक ब्लॉगर हैं, तो आप जानते हो कि ब्लॉगिंग में राइटिंग का बहुत इंपॉर्टेंस है। जो लोग खुद की वेबसाइट बनाते हैं या किसी दूसरी वेबसाइट के लिए लिखते हैं या ब्लॉग लिखकर सेल कर देते हैं, anything you if you are doing anything related to writing, तो ये काम आपके लिए हेल्पफुल होगा। या आप सोच रहे हो आगे करने की, स्टार्ट किया है, तो भी आप यहाँ पर ज़रूर ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर एक्चुअली इन्होंने वो जो यहाँ पर आपको वो सारी जॉब्स मिलेंगी जो कंपनीज़ की रिक्वायरमेंट है, जो अलग-अलग कंपनी या लोग जो यहाँ पर रजिस्टर करते हैं as a public as job provider या एम्प्लॉयर, वो यहाँ पर अपनी जॉब्स डालते हैं। मतलब कि उनको जो ज़रूरत है कंटेंट राइटर की या राइटिंग लिखवाना चाहते हैं, कुछ आपसे आर्टिकल्स चाहते हैं, वो यहाँ पर डाले जाते हैं। स्पेसिफिकली राइटिंग जॉब्स हैं, ठीक है। तो उन पर आप अप्लाई कर, कर सकते हो और जब वो जॉब आपको मिल जाती है तो आप उन उसको करके दे सकते हो और उसके बदले में आपको जो भी आपका चार्ज है वो आप ले सकते हो। तो this is the basic concept of this website के एक आपको प्लेटफॉर्म मिल जाता है, एक बड़ी ब्लॉगर की वेबसाइट है। तो ये लोग अपनी तरफ से भी काफ़ी चीज़ें चेक करते हैं कि यहाँ पर जो जॉब्स डाली जाएँ वो वेरीफाई हों, तो आपको ज़्यादातर सही जॉब्स मिल जाती हैं यहाँ पर, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपको क्योंकि कंपनीज वगैरह डाल रही हैं जो सही है, लेजिट हैं ज़्यादातर, तो उससे आपको काम मिलने की पॉसिबिलिटी बन जाती है अगर आप उस लायक हो तो। सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड मैंने बोला, अगर आपका काम उस लायक है तो। ओके, तो ये जॉब्स आप देख रहे हो ये बहुत सारी हैं। अब मैं आपको कुछ ओपन करके यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो let me show you one और two jobs so that you can have an idea. तो ये If you are watching from India, अगर आप इंडिया से देख रहे हो इसको, तो एक मैंने यहाँ पर ये जॉब आप लोगों के लिए शो कर रहा हूँ मैं आपको, यू कैन सी ये इस कंपनी ने डाली है नेट सोल्यूशन एंड इनको चाहिए एक्चुअली इस तरह से जब आप क्लिक करते हो तो इसके बारे में पूरा डिस्क्रिप्शन रहता है यहाँ पर। तो ये लिखा हुआ है, देखिए I am looking for a content writer. इनको एक्चुअली कंटेंट राइटर चाहिए बुक्स के लिए। अब देखो यहाँ पर क्या होता है, राइटिंग को लेकर लोग सोचते हैं कि ऑनलाइन लिखना है या बहुत लिमिटेड नॉलेज होती है। राइटिंग आपकी किसी भी चीज़ में इस्तेमाल की जा सकती है। कोई वेबसाइट पर कंटेंट लिखवाता है, कोई आपसे किताबें लिखवा सकता है, कोई कोई और काम करवा सकता है। तो आप किसी चीज़ के बारे में अगर लिख सकते हो तो वो आपकी एक्सपर्टाइज हो जाती है। ओके, अब यहाँ पर इनको चाहिए कि वो टेक्नोलॉजी और सॉफ्टवेयर के बारे में इस व्यक्ति चाहिए उनको जो लिख सके आर्टिकल, सॉरी कंटेंट एंड या आर्टिकल भी कह सकते हो आप, और उनको दे सके। तो ये इन्होंने लिखा हुआ है और इन्होंने लिखा है आगे happy to answer any question. तो इस तरह से आपको जॉब्स यहाँ पर मिलती हैं। एक और जॉब्स आप दिखा, दिखा देता हूँ मैं आपको। ये डीएल मीडिया की तरफ से है, यहीं से मैंने सर्च किया है, यहाँ पर मिल जाएगा आपको। और इनका डिस्क्रिप्शन ये है कि इनको भी कंटेंट राइटर चाहिए टेक्नोलॉजी के लिए और ऑफिस प्रोडक्ट्स के लिए। तो ये ये भी लिखते हैं कि किस चीज़ के बारे में इनको एक्चुअली में आपसे लिखवाना है। ओके, और इनकी जो पे है वो भी लिखी हुई है, देखिए यहाँ पर। तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि ये चार सेंट से लेकर चार दशमलव पाँच, फोर पॉइंट फोर सेंट से लेकर फोर पॉइंट फाइव सेंट पर वर्ड देने को तैयार हैं, बेस्ड ऑन क्वालिटी, लेकिन लिखा हुआ है, है ना, ऐसा नहीं तो वो जब आप अप्लाई करोगे और आप सेलेक्ट होते हो तो उसके हिसाब से दे सकते हैं। अगर आप अच्छे हो तो ये इतना दे सकते हैं, उन्होंने लिखा है। ओके, इंग्लिश में आना चाहिए। तो मतलब आपको बेसिकली कहने का मतलब ये है कि आप लोगों को यहाँ पर पूरी डिटेल मिलेगी कि कंपनी चाह क्या रही है, आपसे क्या लिखवाना चाहती है। तो उसके बाद आप सोच समझ के अप्लाई कर सकते हो। आप अपनी जितनी जानकारी है, जिस काबिल हो आप, उस हिसाब से उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो और फिर उनके मिल जाने पर आप अपना जो भी पेमेंट है वो आपको मिल सकता है। ठीक है, तो वो डीलिंग आपको करनी पड़ेगी खुद से, है ना। तो ये चीज़ है यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर क्या लिखा है, expecting four thousand word per week for the next two month. तो इनको देखो कितना अच्छा है आप लोगों के लिए कि अगर आपको ये सेलेक्ट कर लेते हैं, अगर आप इस लायक हो और वो सेलेक्ट कर लेते हैं, तो इनको चार हज़ार वर्ड हर हफ्ते लिखवाने हैं दो हफ दो महीनों के लिए। तो पर वर्ड ये दे रहे हैं चार सेंट से साढ़े चार cent, four to five, four point five cent. तो अगर मैं एक सेंट की बात करूं तो एक सेंट को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे, मान लीजिए एक आर्टिकल का ढाई सौ वर्ड का भी है एक आर्टिकल। तो 250 वर्ड का, 250 वर्ड्स को अगर आप 4 सेंट से मल्टीप्लाई करोगे तो लगभग 10 डॉलर के आसपास आपको होता है ये, which is a good amount. समझ रहे हो आप मेरी बात? तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इस चीज़ को समझ लो। कई लोगों को इस कैलकुलेशन को समझना रहता है। तो अगर आप इस लायक हो तो ये आपको इतना पैसा दे सकते हैं। तो मैंने सिर्फ 250 वर्ड का फोर में इंटू फोर के फोर सेंट के हिसाब से आपको बताया है कि दस डॉलर तक हो सकते हैं। तो 250 वर्ड के आर्टिकल पे भी आपको दस डॉलर मिल सकता है। और ये कह रहे हैं कि हमें हर हफ्ते 4000 वर्ड लिखवाने हैं अ, अगले दो महीनों तक। तो समझ रहे हो आप कि अच्छा खासा आप अर्निंग कर सकते हो। अब अगेन ये चीज़ आपके टैलेंट पर, आपकी राइटिंग पर निर्भर करेगी जब आप इनसे डील करोगे, है ना। यहाँ पर ऐसा है। अब ये तो एक हो गई एक कि जॉब्स आपको कैसे देखनी है यहाँ पर और किस तरह से डिटेल्स चेक करनी है। ऑफ कोर्स यहाँ पर नीचे एक अप्लाई का बटन है, अ, ये इस पर अप्लाई के बटन पर आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो, लेकिन उसके लिए रजिस्टर पहले करना पड़ेगा, वो मैं आपको बताऊंगा अभी कि वो कैसे करना है, ठीक है। अ, तो ये चीज़ खास हो गई। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको ख़ास तौर पर बता दूं कि यहाँ पर जब आप जॉब्स के लिए अप्लाई करोगे तो इस वेबसाइट का कोई लेना देना नहीं है। मतलब इससे जब आप मान लीजिए इस कंपनी से डील कर रहे हो और आप इसके लिए अप्लाई करोगे तो ये लोग आपसे कांटेक्ट करते हैं, वो मैं अभी बताऊंगा कैसे, ठीक है। देखो यहाँ पर ये अप्लाई किया हमने और अप्लाई के बटन पर जब आप क्लिक करते हो तो नीचे, अ, यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर इनका ये पेज खुल गया। कई बार एक्चुअली ये होता है कि आपको यहीं नीचे एप्लीकेशन का पेज खुल जाता है। जैसे मैंने इस वाले में चेक किया तो अलग-अलग तरह से अप्लाई कर सकते हो। देखो यहाँ पर मैंने किया तो ये मांग रहे हैं कि यहाँ ईमेल दे दो, आपका नाम दे दो और मैसेज आपकी डिटेल वगैरह डालकर ये सब आप एप्लीकेशन को सेंड कर दो। तो इस वाली जॉब में यहीं की यहीं इन्होंने आपकी डिटेल डलवा ली। और जब मैंने इस जॉब पर क्लिक किया था जो दूसरी वाली थी उसको, उसके लिए इन्होंने ये गूगल का एक एप्लीकेशन फॉर्म मांगा है। ओके, तो यहाँ पर आप अपनी डिटेल वगैरह डालकर जो भी इन्होंने पूछा है वो सब डालकर अपना सीवी वगैरह अपलोड करके, अ, जो भी आपका रिज्यूमे है, सारी अच्छी डिटेल, जितना आप अपने आप को अच्छा दिखाओगे उतना आप काम मिलने के चांसेस हैं, तो सबमिट कर सकते हो। तो अलग-अलग तरह की एप्लीकेशन आप सबमिट करोगे। इसके अलावा आपको रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा, वो भी आप कर लेना तो ज़्यादा अच्छा है। ओके, वो मैं बताऊंगा कैसे करना है इस वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन। वैसे आप चाहो तो इससे भी डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो क्योंकि उन्होंने डायरेक्ट एप्लीकेशन का ऑप्शन दिया हुआ है, बट फिर भी सजेशन है कि इस वेबसाइट पर रजिस्टर कर लो तो कोई दिक्कत नहीं है, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। तो ये इस तरह से आप अप्लाई करोगे जॉब के लिए। अब इसके बाद ये लोग आपको जवाब देते हैं तो वो पर्सनली आपकी डीलिंग होगी, मतलब आप अब इनसे डायरेक्टली जुड़ गए हो। तो ये लोग जब आपको यहाँ पर आप इस इनके लिए अप्लाई करोगे इनके, इनके जॉब्स के लिए, तो आपसे आप इनसे डील कर सकते हो। हो सकता है ये आपसे कहें कि इससे कम में आप ले लो, या जो भी इनकी टर्म्स और कंडीशन है, कैसे आपको पैसे लेने हैं, आप पेपाल में लोगे या फिर किसी और माध्यम से लोगे, वो सब यहाँ पर आप डील करोगे तब आपको बात कर सकते हो। जैसे कि इन्होंने लिखा है your expected rate per hundred per thousand words, तो ये यूएसडी में पूछ रहे हैं, तो मतलब कि आपको यूएसडी में ये बताना ज़रूरी है कितना पैसा आप लोगे। तो आप भी अपना बता दोगे, हो सकता है आपको ज़्यादा चाहिए हो और हो सकता है कि आपकी क्वालिटी के अकॉर्डिंग ये ज़्यादा भी दे दें, बट डिपेंड करता है, ठीक है। जनरली वही रखिएगा जो इनको इन्होंने जितना अमाउंट डाला है उससे ज़्यादा मत मांगिएगा, वो ज़्यादा बेटर है। ओके, तो आगे इस बात समझ में, ये दोनों ही चीज़ें समझ में आ गई कैसे जॉब्स को चेक करना है, अलग अलग तरह के अप्लाई करने के प्रोसीजर हो सकते हैं। अपने लेवल के हिसाब से जॉब देखो और अप्लाई करो। और अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये चीज़ आपको चेक करनी पड़ेगी। ओके, और दूसरी चीज़ रजिस्टर करने की बात है, अगर इस वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है तो रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर ऑप्शन है आपको कैंडिडेट के लिए रजिस्ट्रेशन का, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। ओके, आप इस वेबसाइट पर रजिस्टर कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर पूरी रजिस्ट्रेशन के लिए आपको अपना एक सीवी बनाकर यहाँ पर डालना होगा। ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, देखो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन है प्रो ब्लॉगर जॉब्स में, तो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे आप जब जाओगे यहाँ पर, तो यहाँ पर कैंडिडेट डैशबोर्ड में क्लिक करोगे तो ये ऑप्शन खुलता है। तो यहाँ पर ये सारी डिटेल आपको भरकर रजिस्टर करनी है, आपका email, phone number, address, everything जो जो भी यहाँ पर दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर आपका एक तरह से सीवी बनकर तैयार हो रहा है और वो आपको रजिस्टर करने पर मदद करेगा। तो चूंकि ये खुद एक ब्लॉगर की वेबसाइट है, प्रो ब्लॉगर हैं, तो मे बी अगर आप इतने अच्छे हो तो आपको खुद ये हेल्प कर सकते हैं, मतलब आप के टैलेंट का फ़ायदा आपको मिल सकता है। तो इसलिए यहाँ से रजिस्ट्रेशन करके रखना, तो आपका डैशबोर्ड वगैरह आप यहाँ से चेक कर सकते हो कि आपने कितनी जॉब्स के लिए अप्लाई किया, क्या हुआ उनका। तो यहाँ कैंडिडेट डैशबोर्ड में जाकर ये पेज ओपन होगा और यहाँ से आप रजिस्टर ज़रूर ज़रूर कर लेना और उसी के बाद जॉब्स के लिए अप्लाई करना। डायरेक्टली अप्लाई करने से बेटर मेरे हिसाब से ये वाला ऑप्शन रहेगा। पहले यहाँ पर अपना रिज्यूमे या रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करो, उसके बाद इन जॉब्स के लिए जो मैंने अभी आपको बताई या इसके अलावा जो भी और जॉब्स हैं उनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। अब मेन चीज़ें जो आप लोगों को ध्यान रखनी है वो मेरी बात समझ लो आप। एक तो दूस-, एक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ टिप्स है। टिप ये है कि अप्लाई करते समय हमेशा ध्यान रखना है कि हर कंपनी, वैसे तो ये लोगों ने खुद भी लिखा हुआ है कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पर कोई भी फालतू की जॉब्स ना हो, मतलब कि फेक जॉब्स ना हो, खुद भी टेस्ट कर रहे हैं। लेकिन आपको अपनी तरफ से भी इस बात को ध्यान रखना है कि कोई भी जॉब्स को लेकर एकदम हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट मत करो। आप लोगों से जब डील करती है कोई भी कंपनी और आपको ईमेल वगैरह आते हैं, अगर कोई पैसा वैसा मांगा जाता है आपसे तो नहीं देना है। आपसे आपको ये खुद आइडिया लगाना है कि मतलब कोई आपसे काम कितना जेन्युइन तरीके से चाह रहा है, जो समझ आपको अपनी भी लगानी होगी, है ना। इन वेबसाइट वाले तो कोशिश कर ही रहे हैं कि यहाँ पर फेक जॉब ना हो, और जो कि बहुत कम है वैसे तो, लेकिन फिर भी आप लोग अपनी तरफ से भी इस बात का अवेयरनेस रखें कि आपकी कोई डिटेल पहले से चाह रहा है या कोई ऐसी चीज़ जो आपको लगती है कि डाउटफुल है तो आप मत कीजिएगा। पैसे तो कहीं भी नहीं देने हैं, फ्री है पूरा प्लेटफॉर्म। तो बस ये ध्यान रखना है, आपको जॉब्स के लिए अप्लाई करना है। अगर कोई आपके काम को पसंद करता है तो आपको हायर करेगा, उसका पेमेंट करेगा, बस यही है। हाँ, एक चीज़ कई लोग पूछते हैं, सर ऐसा कैसा होगा कि हमने मान लीजिए काम करके दे दिया, कोई हमें पैसे ना दे। आते हैं आप लोगों के इस तरह के सवाल, तो कोई दिक्कत नहीं है इस तरह के सवालों की। मैं आपको बात करूं, देखो अपना माइंडसेट जब ऑनलाइन काम कर रहे हो तो यहाँ पर आपसे देखो, अगर आपका कोई एक आर्टिकल आपसे लिखवा लेता है, अगर किसी ने ज़्यादा से ज़्यादा कोई धोखा करेगा या फ्रॉड करेगा तो क्या करेगा, आपको उस आर्टिकल का पैसा नहीं देगा, तो उस इससे ज़्यादा नुकसान कोई नहीं कर सकता। तो इस तरह के नुकसान से घबराना नहीं है। देखो अब इतनी बड़ी ब्लॉगर की वेबसाइट है ये प्रो ब्लॉगर की, आपको यहाँ पर जॉब्स मिल रहा है, अगर आपने ट्राई किया, आपने लिखा, आपने अपना काम किया, अब यहाँ पर लॉस ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, एक आर्टिकल चला जाएगा आपका, इट्स ओके. आप जब ऑनलाइन वर्ल्ड में आ रहे हो तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है, यहाँ कुछ ना कुछ अगर इशू अगर होते हैं तो इसके लिए तैयार रहो, इतना रिस्क लेके चलना पड़ेगा तभी इस लाइन में सीखोगे। क्योंकि जनरली आप जब काम ढूंढते हो तो चाहे ऑफलाइन ढूंढ रहे हो, जब आप जॉब्स के लिए अप्लाई करते हो तो कंपनी आपसे एक्सपीरियंस मांगती है, तो वो कहाँ से आता है? जब आप छोटी-छोटी कंपनी में काम करते हो और कई जगहों पे काम करके थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस लेके उसको अपने सीवी में लगाते हो, तब जाके आपको बड़ी जॉब मिलती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपका कुछ नहीं जाएगा इसमें, आपके ब्लॉगिंग का एक आर्टिकल लेने से कोई आपसे आप उसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो इस तरह के माइंडसेट से काम करो जहाँ कोई नुकसान नहीं है। अब हाँ, एक क्वेश्चन आता है कि सर पेपल डिटेल वगैरह देना सही है कि नहीं, या कोई और ऐसी डिटेल, तो उस पर ध्यान रखो। और दूसरी चीज़ है कि पेपल के आईडी में जब आप बनाते हो तो पेपल में हमेशा बैलेंस आप रखते हो, तो उसको हमेशा ट्रांसफ़र करते रहो। तो जनरली अपने नुकसान को मैनेज करते रहो। कभी भी ऑनलाइन वर्ल्ड में इस चीज़ का स्मार्ट तरीके से यूज़ करना ज़रूरी है। ये अपनी तरफ से बता रहा हूँ क्योंकि इस तरह के कौन बहुत सारे क्वेश्चन हम लोगों को आते हैं। तो भाई अपना स्मार्टनेस अपनी साथ रखो, क्योंकि फेक जॉब पोस्टिंग तो गवर्नमेंट की वेबसाइट्स तक पे हो जाती है, जैसे कि NCS पे मैंने आपको बताया था। तो लोग कहीं नहीं छोड़ने वाले, वो लोग अपना काम कर रहे हैं अपने कमाने के लिए। आप लोगों को अपनी स्मार्टनेस रखनी है कि आप लोग कितना अवेयर रह सकते हो, ठीक है। तो बस ये एडवाइस है आपको, इतना ही ज्ञान मेरे ख्याल से काफ़ी है, सभी लोग समझदार हो। तो फिर भी ये कुछ लोगों के सवाल थे तो मैंने दे दिया आप लोगों को इसका आंसर, बाकी कुछ नहीं, बाकी मैंने आपको सब बता ही दिया है। यहाँ पर इस वेबसाइट पर जाओ, अप्लाई करो, रजिस्टर करो एंड अगर आप में टैलेंट है, आप राइटिंग कर सकते हो, स्टार्ट भी कर रहे हो तो भी ज़रूर करो। यहाँ पर अप्लाई करने में कुछ नहीं जा रहा है आपका, फ्री प्लेटफॉर्म है and go for it, try, try करने से ही आगे बढ़ोगे। ये एक सीधा सा लॉजिक है अगर आप कहीं भी ट्राई कर रहे हो तो, ठीक है। तो I guess everything is clear to you, it will help you. So like, share this video and uh, don't forget to subscribe this channel so that I can provide more help to you. And I will see you in the next video. Subscribe, press the bell icon and don't forget to like and share. Take care everyone. Thank you very much.